लीजिए दोस्तों आज फिर से मैं एक श्वीट दिश एने की मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ तो वीडियो फूल देखिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सेर कमेंट जरूर करिएगा तो यह मैंने मलाई निकाली थी जो हम दूद गरम करते हैं तो उसमें स तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि जब मैं इसका आटे का डो लगाऊंगी तो यह मुझे पानी दूद की अवश्चकता नहीं पड़ेगी उसी में मैंने क्या कर रहा है एक कप के करीब गेहू का आटा एक बावल लिया है उसको भी अच्छ से हातों से मैंने मेस कर लिया है और यह देखें फिर मैं हातों से भी करूंगी अच्छ से करने के बाद में ताकि अच्छ से यह एकवल एक जैसा आटे का डो लगाए इसमें दाने नहीं रहने चाहिए वैसे दाने है नहीं मलाई है चिकनापन है उसमें लेकिन फिर भी हम हतेली की मदश से इसको अच्छ से मस लेंगे तो यह जटपट से बनने वाली रेसिपी है और जब भी कुछ मीठा खाने का मन करें आपको तो यह वाली रेसिपी जरूर ट्राइ करिएगा एक बार बनाएंगे तो हर बार बनाने का आपका दिल करेगा क्योंकि यह जटपट से बन जाती है ज्यादा कुछ नही अब्जोब करने में पान से शोप्ट हो जाता है कुछ इस तरीके से तो जैसे हम आवा वगेर को गुत्त हैं उसी तरीके से गुत्थना है हमें इसको भी इसको रखेंगे साइड में और फिर हम क्या करेंगे इसके लिए मिठाई बना रहें तो मीठा तो बनेगा चकर से चीनी उसके कपे करीब चिनी डाली में डेड़ से कप पानी इसमें 2 मौप लिया आप जितना बना रहे हुं इसको मीठा के हिसाब से आप लीजियेगा इसको मैं शेया देर न बना लेती हुँ मलाई वाली तो क्या करेंगे हम इसको करके आपको इसे भी आकार में बना लिजिए लिकिन आज में चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-च जब हमारे यह आटे कड़ो अच्छे से लग जाता है तो इसमें तीर बगेरा कुछ भी नहीं लेती चासनी में पट्टे केंगे या फ्राई करेंगे इसको तो यह अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो सारे में इसी तरीके से बना लिए यह देखे एक दम है ना लुकेंग हो गई थी मुझे ज्यादा गाड़ी नहीं चाहिए थी थोड़ी सी चाहिए थी उसमें मैंने थोड़ा सा इलाइची दाना डाला और हातों से इस तरीके से देखा तो हाँ परफेक्ट हो गई है मैं इसको बंद कर दूंगी गेस को और अब चलेंगे हम दूसरी ओर ताकि हम प्यूर देशी गाउं वाला फेवरा है इसमें तो चलिए फिर हम क्या करेंगी घी को हमने अच्छे से गरम कर लिया है फिर एक ही करके हम देख लेंगे पेले कि हमारा विल अच्छे से गरम हुआ नहीं फिर एक ही करके हम इसमें डीप करेंगे तो डीप करने से पहले आप एक बार चेक कर लिजिए एक दो फीड डाल के अच्छी फ्राई हो तो ही डालेगा तो मैंने कर लिया था अब में सारी इसमें डीप कर दूंगी तोड़े सी मलाई थी ज्यादा मलाई भी नी थी और मेरे बच्चों को खाने का मन कर रहा था मिठाई तो बनाऊ भी तो क्या बन अब भी आज थोड़ी फ्राई हो गई है इसको क्या करूंगी मैं मतलब जो घी है ना उसको थोड़े सा चंचे की मदश से इस पर डीप कर दो कि सारे ना एक जैसा कलर आए सारे उस पर नहीं तो कहीं के कच्चे रह जाए कई के कैसे नहीं और हाँ एक बात का यह विसे द्य कर रहा था इसको ना एक साइट पकने दिया फिर दूसरी साइट हम पलटके इसको और आम आराम से होले होले हाथों से पका लेंगी तो जाजा जहन्यत नहीं है इसमें बेसे तो और यह थोड़ी सी मलाई अगर आपके पास रखिये गाड़ी वाली तो उसमें ऐसा करके बना तो देखिये कितना अच्छा कलर आया तो मेरी मलाई वाली स्लेंडर गुलाब जामन का कलर आ गया अब यह मैं इसको निकाल लोंगे क्योंकि मुझे इसमें चासनी में डीप करना था तो मुझे बनाने में 15-18 मिनिट लगा था क्योंकि मैंने छे मिनिट के लिए आटे का डो क्योंकि इसका ना मावा वाला फेवर भी नहीं है औरना मावे वाला पाउडर है ना खोया बगेरा कुछ भी नहीं है इसमें मलाई और मलाई के सांथ जो लिक्विट दूद रहे गया था उसमें हमने आटागो उथा तो यह जवड़ जरस्त रेसिपी एकदम मैंने तो बना तो यह मतलब एकदम सोप्ट सोप्ट बनी है अंदर तक इसमें चासनी चली गई है और चासनी बनाते समय आप अपने हिसाब से मीठा कम ज्यादा रख सकते हैं अब मैं क्या करूँ नानी आई थी मेरे घर तो मैंने नानी को दिया मिनका नानी यह वाली गुलाब जावन खा यह वाला मिठाई बनाया है उमीदे यह रेसिपी और यह मिठाई आपको अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो दोस्तों प्लीज सपोर्ट जरूर करिएगा फुल वीडियो देखिएगा लाइक सेर सस्क्राइब जरूर करिएगा और हाँ यह मिठाई वाली रेसिपी मेरे लिए दूआ विस करना कि में थोड़ा जल्दी ठीक हो जाओ चलिए तो फिया मैंने नानी को दिया है आई होप आज की यह मिठाई रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक कर दीजिएगा एक दो और मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इस तरीके से लेकर आएंगे नए आइडिया के साथ तब तक के लिए जयराम जी की हेल दी खाईए हेल दी रहिए और हमें सपोर्ट करिए